हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? Career Success के यूट्यूब चैनल पे आज आप सभी का एक बार फिर से welcome है। 2022 की सबसे बड़ी जबरदस्त recruitment KAS 2022 का नोटिफिकेशन आ चुका है। आप में से जो भी स्टूडेंट्स KAS के एस्पायरेंट्स हैं, आप सालों साल वेट करते हैं कब ये फॉर्म निकले, कब ये recruitment आए, जो हमारे अटेम्प्ट्स हैं वह हम उसके लिए अपीयर करें। तो आज ऑफिशियली jkpsc की वेबसाइट पे KAS 2022 का नोटिफिकेशन आ चुका है। इस वीडियो में आज हम यही डिस्कस करेंगे इस पूरे नोटिफिकेशन में क्या चीज़ें हैं, क्या आपकी क्वालिफिकेशन है, क्या एज है, क्या syllabus है, क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए, कैसे इसकी तैयारी की जाए, ये सारी चीज़ें हम थोड़ा-थोड़ा इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए Career Success का यूट्यूब चैनल। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। साथियों, शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, KAS 2022 का जो नोटिफिकेशन आया है और जो ये अपने में recruitment एक आप कह सकते हैं इंटेग्रिटी होल्ड करती है, इसे बाकी गवर्नमेंट जॉब्स के साथ रिलेट मत करिएगा, क्योंकि इसके लिए never ending hard work, never ending, never say die attitude आपको चाहिए ताकि आप इस एग्जाम को क्वालिफाई करें और अपना जो ड्रीम जॉब है, अपने देश की सेवा करना, लोगों की सेवा करना, वो आपका ड्रीम जरूर पूरा हो। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, Career Success का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, my class by Career Success, और अगर आप, अ, आईओएस यूजर हैं तो माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। KAS 2022 के फ्रेश ऑफलाइन और ऑनलाइन बैचेस स्टार्ट किए जा रहे हैं। अभी नोटिफिकेशन में मैं आपको बताऊंगा कि इसका जो प्रीलिम एग्जाम है वो बहुत ही जल्दी है, इनफैक्ट दो ढाई महीने का टाइम भी नहीं है आपके पास। कैसे इसकी जल्दी से तैयारी करें, अगर हम फर्स्ट टाइम तैयारी शुरू कर रहे हैं, बिल्कुल बेसिक से करना है, KAS का एग्जाम कभी नहीं दिया, फर्स्ट टाइम देना है, डर लगता है KAS के पेपर से, पता नहीं कैसा पेपर आता है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके होते हैं। सारी चीज़ें इसमें एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। तो तैयारी कैसे कर सकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ऑप्शंस आपके पास हैं। 9419145317 Career Success का कॉन्टैक्ट नंबर है। कोर्सेज की डिटेल्स आपके सामने है, complete study material, chapter wise MCQ, study video lectures, free notes, PDF, doubt clearing options and lot of things. तो ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड है। आप चाहे ऑनलाइन ज्वाइन करना चाहते हैं या ऑफलाइन ज्वाइन करना चाहते हैं, दोनों ऑप्शंस है। Address है Career Success Institute, opposite science college, canal road. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो ये आज का जो नोटिफिकेशन आया है, आप सभी ने कल देखा होगा, कल ही Career Success के यूट्यूब चैनल पे आपने एक वीडियो देखा था जिसमें हमने ये बताया था स्पेसिफिकली कि KAS की दो, दो सौ बीस vacancies, अ, रेफर की गई हैं, और आज ही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी jkssb की साइट पे आ चुका है, जो कि अब हम एक एक करके इसकी सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए गाइस वन बाय वन सभी चीज़ें आप ध्यान से देखते जाएं। कोशिश करूंगा मैं कि जूम कर देते हैं ताकि आपको विजिबल रहे।
आज का डेट आप देख सकते हैं 19 अप्रैल 2022 का, का जो नोटिफिकेशन आ चुका है। तो सीधा अपने काम की चीज़ पे चलते हैं जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। सबसे पहले सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि हम फॉर्म कब से कब तक भर सकते हैं, कब इसकी लास्ट डेट है, कौन कौन इस फॉर्म को भर सकता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म जो आपके KAS 2022 के निकाले गए हैं, कब से फॉर्म भरना शुरू होंगे jkpsc की वेबसाइट पे, डेट याद रखिए 25 अप्रैल 2022, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल, यानी कि पूरा हफ्ता अभी आपके पास पड़ा है। फॉर्म भरना है नहीं भरना वो आप पहले डिसाइड कर सकते हो इस हफ्ते में, राइट। तो 25 अप्रैल 2022 <coughs> इसके फॉर्म शुरू हो जाएंगे। उसके बाद लास्ट डेट जो फॉर्म भरने की है, जैसे कि काफ़ी लोग लास्ट डेट को ही फॉर्म भरते हैं, बीच में पहले ही फॉर्म लगा देना आप, 15 मई 2022। तो ऑलमोस्ट 20 डेज़ का टाइम आपको मिल जाएगा फॉर्म भरने का, 20-22 दिन का टाइम आपको मिल जाएगा, आप आराम से फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरना कैसे है और फी कैसे जमा करवानी है, ऑनलाइन मोड है आपके सामने, आप जानते ही हैं। उसके बाद मिनिमम एज और मैक्सिमम एज जो रहेगी वो किसको किस डेट के कट ऑफ डेट क्या होगी उसकी, 1 जनवरी 2022, इस पे अभी हम वन बाय वन आते हैं। उसके बाद इसमें पूरा नोटिफिकेशन ऑब्वियसली बात है आप पढ़ेंगे ही, लेकिन मैं इसमें सारी चीज़ें जो आ, कम इंपॉर्टेंट है वो मैं डिस्कस नहीं कर रहा, जो हमारी काम की चीज़ें हैं जो वीडियो में कम से कम टाइम में आ जाए मैं सिर्फ वही डिस्कस करूंगा। <coughs> प्रीलिम एग्जाम जो होगा, फॉर्म भर लिया आपने, 15 मई 2022 इसकी लास्ट डेट होगी। प्रीलिम एग्जाम जो है, देखने वाली बात यह है उसकी डेट जो है 26 जून 2022। तो आप एक आइडिया लेके चलिए, आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं 19 अप्रैल 2022 को ये वीडियो बन रही है, 25 अप्रैल 2022 से 15 मई 2022 तक फॉर्म लगेंगे और पेपर की डेट क्या है 26 जून 2022, जो कि संडे को दो शिफ्ट्स में पेपर होगा, दो सेशंस में पेपर होगा। That means कि आपके पास एक दिन तो क्या, एक सेकंड भी वेस्ट करने का टाइम नहीं है। जो वैल्यू इस recruitment की है ये वही जानते हैं जो पिछले काफ़ी सालों से अपीयर कर रहे हैं और किसी ना किसी कारण से, चाहे वो इंटरव्यू से ड्रॉप आउट हुए हैं, मेंस से ड्रॉप आउट हुए हैं या प्री उनका क्वालिफाई नहीं हुआ है, आप सभी इससे अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, राइट। तो काफ़ी सारी रिक्रूटमेंट्स आप देखते होंगे जिसमें अटैम्प्ट्स की कोई टेंशन नहीं होती, हम हर साल फॉर्म भरते हैं, लेकिन ये जो रिक्रूटमेंट्स हैं इसमें हर कोई कैंडिडेट, समझदार कैंडिडेट, स्मार्ट कैंडिडेट तैयारी करने के बाद भी अपना अटेम्प्ट इसलिए नहीं देते कि कहीं अटेम्प्ट वेस्ट ना हो जाए। तो आपको इस recruitment की जो सीरियसनेस है वो देखनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि हम सिर्फ फॉर्म भरने के लिए recruitment में बैठ जाए, ऐसा नहीं है। अगर आप अपना हार्डवर्क नेवर एंडिंग जो आपकी स्पिरिट है, नेवर से डाई एटीट्यूड अगर है, और ये एक टारगेट नहीं है, एक जर्नी है, क्योंकि इस पूरी recruitment को ख़त्म होने में पूरा एक साल लगेगा। कैसे लगेगा वो मैं एक एक चीज़ आपको डिस्कस करूंगा अभी आपके साथ। चलिए आगे चलते हैं। मैंने अभी तक आपको फॉर्म भरने की डेट भी बता दी, कब इसके फॉर्म लगेंगे, लास्ट डेट भी बता दी, और पहला एग्ज़ाम प्रीलिम एग्ज़ाम जो है 26 जून 2022 को आपका कंडक्ट किया जाएगा, संडे यानी कि एतवार के दिन। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं। अब कौन कौन सी पोस्ट आई है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना है, आप अंडरस्टूड है क्या है इसमें जो यही आती हैं, जिसमें केएस एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में अगर हम चलें उसकी पोस्ट है, जेके पुलिस, जेको पीएस, jkpsc भी बोलते हो आप, उसकी वैकेंसीज हैं, और अकाउंट सर्विसेज की वैकेंसीज है। पे स्केल आप देख सकते हैं। आफ्टर that total vacancies कितनी है, इसकी बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी कल के वीडियो में भी, सर किस कैटेगरी में वैकेंसीज है, कितनी वैकेंसीज है, ये सारा आप डिस्कस करते हैं। सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव कैडर में जो एग्जाम इसमें वैकेंसीज हैं, ओपन मेरिट में 50, आरबीए 10, एससी 8, एसटी 10, एएलसी आईबी 4, ईडब्ल्यूएस 10, पीएसपी 4, एसएलसी 4, टोटल 100। तो आप सभी के लिए जो एडमिनिस्ट्रेटिव केएस की जो वैकेंसीज हैं वो है आपकी टोटल 100। अब बात करते हैं पुलिस सर्विस की जो वैकेंसीज है, 25 ओपन मेरिट, 5 आरबीए, 4 एससी, 5 एसटी, एएलसी 2, ईडब्ल्यूएस 5, पीएसपी 2, एसएलसी 2 और टोटल 50, राइट। ये टोटल होगी 150। अकाउंट सर्विसेज जिसमें आपका ट्रेजरी वगैरह का आ जाता है, 34 वैकेंसीज ओपन, 7 आरबीए, एससी 6, एसटी 7, एएलसी आईबी 3, 7 ईडब्ल्यूएस 3, पीएसपी 3 आपकी एसएलसी और टोटल 70। तो अगर आप कुल मिला के टोटल देखें, इन सभी वैकेंसीज का अगर आप टोटल करें तो आपका कुल मिला के वो बनता है 220। 220 फाइनल वैकेंसीज जो हैं वो आपके सामने एडवर्टीज आज हो चुकी है, राइट। और चलते हैं आगे, पिछली बार से वैकेंसीज ज़्यादा है तो इसका फ़ायदा उठाइए आप। नेक्स्ट शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन। अब फॉर्म निकल गया, हमने फॉर्म भर दिया, अब हमारा सिलेक्शन कैसे होगा? सबसे पहले आपका प्री एग्जाम होगा, फिर मेंस होगा। आप जानते ही असली पेपर आपको पता ही है आपका अलग अलग दिन जो एग्जाम अभी जस्ट रिसेंटली मेंस कंडक्ट हुआ है, उसके बाद इंटरव्यू, राइट। तो 3 स्टेज recruitment है आपकी। प्रीलिम एग्जाम की जो डेट आई है वो अपने आप में ही आप मान के चलिए कि डेढ़ दो महीना मैक्सिमम आपके पास है, जितना आप जोर लगा सकते हैं। 24 घंटे भी आपको दिन में कम पड़ने वाले हैं, ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, जो भी सीरियसली तैयारी करेंगे। अच्छा जी, जब आपका प्रीलिम एग्जाम हो जाएगा, जो कि आपने देखा 26 जून 2022 को, उसके बाद जो मेंस एग्जाम आपका कंडक्ट होने वाला है वो 28 अक्टूबर ऑनवर्ड्स रहेगा, यानी कि आपके पास चार महीने का वक्त होगा अपना जो प्रीलिम्स लोग अटेम्प्ट करके आएंगे, अगर आप उसमें क्वालिफाई होते हैं, मेंस का जब नोटिफिकेशन आएगा तो आपका चार महीने का गैप रहने वाला है मेंस के एग्जाम तक, राइट, जिसमें आप अपना और बूस्टअप कर सकते हैं study. But we would we would recommend pre और मेंस इंटीग्रेटेड ही तैयारी करें ताकि आपको लॉन्ग टर्म में उसका फ़ायदा हो। ऐसा नहीं कि पहले प्री कर ले, हो गया तो मेंस करेंगे, ऐसा नहीं, उस उससे कभी भी आप मेंस की तैयारी नहीं कर पाएंगे। मेंस का सिलेबस पढ़ने में ही आपको इतना टाइम चला जाएगा अंडरस्टैंड करने में कि इसमें करना क्या है, इसलिए फर्स्ट डे से ही अपना टाइम यूटिलाइज करिए। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। एलिजिबिलिटी आप जानते ही हैं कि कोई भी कैंडिडेट जो जे एंड के का यूटी का डोमिसाइल है, सिर्फ वही इस फॉर्म को भर सकते हैं। क्वालिफिकेशन, अब आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए? एक ग्रेजुएशन बैचलर डिग्री किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से या जो भी फॉरेन यूनिवर्सिटी रिकॉग्नाइज होती है। अब ये पॉइंट अगला जो है ये आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार आप पूछते हैं सर मैं अभी फाइनल ईयर में हूँ, क्या मैं इस फॉर्म को भर सकता हूँ? इसको ध्यान से देखिए। <clears throat> Candidate who have appeared in bachelor degree exam, जिन्होंने बैचलर डिग्री का पेपर दिया है, shall have to provide a proof to the effect that he had he she had appeared fully in the required examination or before the last date of filling of application form for prelim exam up to 15/5, यानी कि जो इसकी लास्ट डेट है, and had qualified the said exam at the time of filling of the uh, application form for the main examination. अगर इसमें आप फेल करते हैं तो आपको मेन uh, एग्जाम में नहीं बैठने दिया जाएगा, राइट। तो इसमें आपने स्पेसिफिकली देखा, अगर आप फॉर्म भरते हैं तो आपने वो एग्ज़ाम अगर दिए हैं और मेंस एग्ज़ाम में भी अगर आप बैठते हैं तो आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पे आप स्पेसिफिकली देख सकते हैं। And had qualified the said examination at the timing of filling of online application for main exam. तो मेंस का फॉर्म भरने वक्त तक अगर आपका क्वालिफाई हो जाता है, यू आर एलिजिबल, राइट। चलिए एज की बात करते हैं। आपकी एज की प्रीवियस जो recruitment था उसमें 37 था, लेकिन ओपन मेरिट में एज लिमिट है आपकी 32 साल और डेट ऑफ बर्थ जो कट ऑफ डेट है वो 1 जनवरी 2001 से बाद में आपका डेट ऑफ बर्थ नहीं होना चाहिए और 1 जनवरी 1990 से पहले का नहीं होना चाहिए, राइट। अब आपको क्लियर हो जाएगा आपकी एज क्या है। रिजर्व कैटेगरी जो है या इन सर्विस कैंडिडेट्स जो है, आपसी आप सबकी एज लिमिट जो है वो 34 है। फिजिकली चैलेंज्ड कैंडिडेट्स जो है आप सबके लिए 35 है। डेट ऑफ बर्थ का कट ऑफ क्या है वो आपके सामने है, वो आप इजीली देख सकते हैं। कमेंट सेक्शन में मुझे बताते जाइएगा आपका किस कैटेगरी में है और किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करने वाले हैं। ये सभी चीज़ें आप मुझे पहले क्लियर कमेंट सेक्शन में बता देना।
उसके बाद और काम की चीज़ क्या है उस पर चलते हैं। कुछ चीज़ें मैं स्किप कर रहा हूँ, वो I am expecting कि आप पूरा नोटिफिकेशन अच्छे से देखेंगे ही, ऑब्वियस सी बात है ये तो। हाँ, एग्जामिनेशन सेंटर की अगर हम बात करें तो श्रीनगर, अनंतनाग, बारामूला, जम्मू, डोडा, रजौरी, इसमें से कहीं पे भी आप अपना एग्ज़ाम सेंटर चूज़ कर सकते हैं जब भी आप फॉर्म भरेंगे। यहाँ कुछ चीज़ें हैं जो आपने एग्ज़ाम के टाइम ध्यान रखनी है, वो आप खुद पढ़ लीजिएगा। जनरल कैटेगरी के जो लोग हैं जो फॉर्म भरेंगे, हज़ार रुपये आपकी फ़ी है। रिजर्व कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये फ़ी है और जो P H E, P H C candidate हैं उनके लिए नील, कोई फ़ी आपको नहीं पे करना है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। अब पूरा जो स्ट्रक्चर है इस पूरी recruitment का, कैसे हमारा सिलेक्शन होगा, मैंने पहले भी बताया, दोबारा बता देते हैं। पहला पेपर जो है आपका प्री एग्जाम, जो कि आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है, जिसमें आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, राइट। जो आप क्वालिफाई करेंगे प्री एग्जाम, फिर आप बैठेंगे मेन एग्जाम में जो कि आपका डिस्क्रिप्टिव रहता है, फिर आपका इंटरव्यू लिया जाएगा अगर आप क्वालिफाई करते हैं। <clears throat> अब प्री एग्जाम का क्या स्ट्रक्चर है, कौन कौन से सब्जेक्ट उसमें आएंगे, एक ही वीडियो में सारी चीज़ें तो मुझे लगता है डिस्कस हो पाएंगी। कल हम इसका डिटेल वीडियो में सिलेबस भी डिस्कस करेंगे अलग से। फिलहाल एक आपको आइडिया देने के लिए, खासकर जो फर्स्ट टाइम आप में से वीडियो देख रहे हैं, प्री एग्जाम जो है वो दो पेपर्स में कंडक्ट किया जाता है, G S one and G S two, G S one and G S two, और इसमें एम सी क्यू रहेंगे आपके और 200 नंबर ईच आपका ये रहेगा। Marks obtained in pre exam shall count only for shortlisting of candidate for the mains exam. Pre exam के जो मार्क्स हैं इसका आपको ओवरऑल कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, सिर्फ ये आपको हेल्प करेंगे मेन एग्जाम अपीयर करने में। लेकिन यहाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आपसे डिस्कस करना ज़रूरी है। ऐसे भी स्टूडेंट्स हमने देखे हैं जो जब पहले सी सेट मैथ रीजनिंग का जो आपका कंटेंट है वो एग्ज़ाम में नहीं होता था, तीन चार साल पहले जो के एस का पेपर होते थे, काफ़ी बच्चे ऐसे भी थे जिन्होंने मेंस भी लिखा है, इंटरव्यू तक गए हैं, लेकिन सी सेट जब इंट्रोड्यूस किया गया वो क्वालिफाई ना होने की वजह से वो मेंस में अगली बार नहीं बैठ पाए। तो ये सी सेट जिसको हम आप प्रीलिम्स बोल लीजिए, कुछ भी बोल लीजिए, ये जो पेपर वन है ये आपके लिए डिसाइडिंग फैक्टर होने वाला है, क्योंकि अगर आपने इसको सीरियसली नहीं लिया, इसका जो मिनिमम परसेंटेज ऑफ मार्क्स है अगर आपने वो स्कोर नहीं किया तो आप मेंस में बैठ नहीं पाएंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, राइट। इसको भी इक्वली इंपॉर्टेंस आपको देनी पड़ेगी। उसके बाद आपके आ गया जी नेगेटिव मार्किंग। जो आपके क्वेश्चन गलत होंगे उसकी नेगेटिव मार्किंग होगी, और नेगेटिव मार्किंग कितनी रखी गई है, one third, point three three percent भी आप बोल सकते हैं, जो भी उस क्वेश्चन के मार्क्स होंगे।
ओके, तो अब इसके आगे जो भी चीज़ें यहाँ लिखी गई हैं उसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो ये है पॉइंट फोर्थ। मेंस में अपीयर करने के लिए अलग से नोटिफिकेशन एक आएगा जो आप उस टाइम पे फिल करेंगे, जो भी आप में से मेंस एग्जाम देना चाहेंगे। तो अब जो मेंस एग्जाम है आपका, उसका पैटर्न देख लेते हैं। मेंस एग्जाम में आपका रिटन एग्जाम होगा, पर्सनैलिटी टेस्ट भी होगा, इंटरव्यू। रिटन एग्जाम में आपके टोटल आठ पेपर होंगे, कन्वेंशनल एसे टाइप जिसको हम बोलते हैं। उसके बाद <coughs> एक आप में से उसका क्वालिफाइंग का नेचर का होगा। Candidates who obtain such minimum marks in written of main exam may be fixed by commission at their discretion. In any or all the papers shall be summoned for an interview. Simply अगर हम इसको समझें, आप में से जो भी लोग मेंस के एग्जाम को पास करेंगे, जो भी मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया रखेगा पीएससी, वही लोग आपका इंटरव्यू अपीयर कर पाएंगे। मतलब अगर फॉर एग्जांपल सौ लोग मेंस का पेपर देते हैं, उसमें से अगर थर्टी क्वालिफाई करते हैं, एक क्राइटेरिया जो सेट होगा, कट ऑफ बोलिए या जो भी बोलिए, वही लोग इंटरव्यू दे पाएंगे। ऐसा नहीं कि सारे जो मेंस देंगे वो सारे इंटरव्यू देंगे, ऐसा नहीं है, राइट। ये आप अंडरस्टूड करते हैं इजीली। तो ये मैक्सिमम चीज़ें मैंने आपको इस नोटिफिकेशन में डिस्कस कर दी हैं। अब आया सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस जो आपको पता होना चाहिए, एवरी कैंडिडेट कि कितने अटेम्प्ट्स आपके पास हैं। आप देखो पिछले साल भी केएस का नोटिफिकेशन आया, इस बार भी आया। Every candidate appearing in the exam who is eligible shall be permitted six attempts. तो टोटल ऑल इन ऑल कोई भी कैंडिडेट अगर आप में से है तो आप छः अटेम्प्ट्स टोटल इस केएस के एग्जाम को दे सकते हैं, यानी कि अलग-अलग साल में आप अपीयर कर सकते हैं। लेकिन ये जो रिस्ट्रिक्शन है अटेम्प्ट्स की, ये अप्लाई नहीं करती एससी एसटी कैंडिडेट्स कैटेगरी की। अब बात करते हैं इसके आगे ग्यारह पेज का ये नोटिफिकेशन आया है आपका। फिजिकल स्टैंडर्ड्स के पास, फिजिकल स्टैंडर्ड की डिस्कशन करते हैं कि ये क्या चीज़ है। अब आप में से जो लोग J and K police gazetted services के लिए अप्लाई करेंगे फॉर्म इस recruitment में, उन लोगों के लिए मेल्स जो कैंडिडेट होंगे उसकी एक क्राइटेरिया, फिजिकल क्राइटेरिया रखा गया है, जिसमें हाइट आपका 165 सेंटीमीटर होना चाहिए और चेस्ट गर्थ मिनिमम एक्सपेंशन जो है वो 85 सेंटीमीटर 5 सेंटीमीटर होना चाहिए। फीमेल्स के लिए हाइट आपका 150 सेंटीमीटर है and chest girth minimum expansion आपका 79 सेंटीमीटर 5 सेंटीमीटर रखा गया है। ओके, तो that was all about KAS का जो ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन आज आया है। अब अगला क्वेश्चन क्या है कि sir how we can prepare for KAS, हम अब I know कि आपके बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, सर हमने फर्स्ट टाइम प्रिपरेशन करनी है, हमने आज तक कभी एग्ज़ाम नहीं दिया है, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन गाइज एक चीज़ आप ध्यान रखिए, हर एक चीज़ की शुरुआत कहीं ना कहीं होगी। जैसे आप कोई भी एग्ज़ाम अगर देखें, पिछला भी कोई एग्ज़ाम अगर आपने दिया हो, कहीं ना कहीं आपने तैयारी तो शुरू की होगी। तो आप खुद देखिए, जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, एक सिंपल सा मैं रिकैप आपको इस पूरी वीडियो का दे देता हूँ। उन्नीस अप्रैल अभी आज ही नोटिफिकेशन आया है, बाईस पंद्रह मई इसकी लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, और जो भी इसका एग्ज़ाम डेट था जून, जून में आपका पेपर है। तो आप खुद देख लीजिए आपके पास कितना टाइम है। अप्रैल तो आप मान के चलिए कि ख़त्म ही है, राइट। एक पूरा मई और आधे के आसपास आपका जून आपके पास है। That means all in all पूरे दो महीने आपके पास हैं, अराउंड टू मंथ्स का आपके पास टाइम है, जिसमें आपको इस प्रीलिम एग्ज़ाम को एटलीस्ट क्वालिफाई करना है। और तैयारी जितना जल्दी शुरू करें, क्योंकि नोटिफिकेशन का कोई पता नहीं होता कब आ जाए। जैसे कल रेफर हुई थी, आज ही नोटिफिकेशन आ गई, राइट। तो आपके पास उन 220 कैंडिडेट्स में आने का मौका है जो हज़ारों लोग इसका फॉर्म भरेंगे। तीस चालीस हज़ार लोग अगर नॉर्मली इस फॉर्म को भरते भी हैं तो आपने उतनी मेहनत करनी है कि आप उन 220 लोगों में आए जो कि इसके लिए फाइनल सिलेक्शन में आएंगे। तो आप सभी को career success की तरफ से आप कह सकते हैं कि बेस्ट विशेस, हार्दिक शुभकामनाएं। आप आने वाले टाइम में इस एग्ज़ाम को बढ़िया तरीके से क्वालिफाई करें। तैयारी कैसे करें, अगर आप तो पहले से ही <coughs> सॉरी अटेम्प्ट्स दे रहे हैं <clears throat> तो आपके लिए सेम सिलेबस है, हर चीज़ सेम है, आपको जस्ट रिपीट करना और आप इसकी तैयारी करते ही होंगे ऑब्वियसली। लेकिन आप में से जो पहली बार कोई स्टूडेंट कैंडिडेट ड्रीम ले रहा है कि KAS 2022 का मैं एग्ज़ाम क्रैक करूंगा, journey is difficult but not impossible. तो career success के साथ आप इस जर्नी का हिस्सा बन सकते हैं, आप एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर सकते हैं। बाकी सभी एग्ज़ाम्स गवर्नमेंट जॉब, jkssb हो जिनके अपकमिंग वैकेंसीज आने वाली हैं, कोई भी एग्ज़ाम हो बैंक एसएससी के साथ साथ KAS की जो वैकेंसीज आई हैं इसके लिए एक्सक्लूसिवली प्रिपरेशन कर सकते हैं। अब तैयारी करने के लिए आपके पास दो ही तरीके हैं, या तो आप घर से तैयारी कर सकते हैं ऑनलाइन कोर्सेज से, या फिर ऑफलाइन कोर्सेज से। तो डिटेल्स मैंने आपके सामने देखी है, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो nine four one nine one four five three one seven. Online course में जो सीट्स फिलहाल हमने रखी हैं that is only hundred seats. Online जो प्रीलिम्स का कोर्स है हंड्रेड सीट्स इसमें अवेलेबल है, जिसमें आप ज्वाइन कर सकते हो। सारी डिटेल्स आप हमारे नंबर पे कांटेक्ट या व्हाट्सएप करके ले सकते हैं। Offline course, crash course type अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, फर्स्ट मई से स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप सभी के पास फ़िलहाल हफ्ता सात आठ दिन का टाइम है डिसाइड करने का, जब तक फॉर्म नहीं लगते कि क्या इस जर्नी पे आप जाना चाहेंगे, क्या आप इस टारगेट को अचीव करना चाहेंगे। अगर आंसर नो है तो आप तभी jkssb के अलावा भी बैंक एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हो। लेकिन अगर आपका आंसर हाँ है तो my dear friends, अभी से ही तैयारी शुरू करें ताकि आपका जो लॉन्ग टर्म गोल है KAS के एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने का और देश की सेवा करने का, वो आप अचीव कर सकें। Thank you so much. जय हिंद, ऑल द बेस्ट।